सो now Brightcom group और कुछ ही घंटे बाद अब हमारे सामने Q1 के रिजल्ट है और Q1 का जो घंटी है ना वो बजने वाली है। और अभी यहाँ पर कुछ हम बात करने वाले हैं कि यहाँ पर asm लिस्ट लिस्ट से कुछ देर पहले क्वार्टर रिजल्ट के कुछ ही देर पहले यहाँ पर जो है निकल आया है ये स्टॉक है। और जैसा कि पहले खबर चली थी कि asm लिस्ट से बाहर आ चुका है, ये asm stage one से जो है वो out of asm अब हो चुका है Brightcom ग्रुप। तो वो पहले जो डाउट था वो समझ में आ गया हो आपको कि वो सिर्फ एक न्यूज़ थी, यहाँ पर असलियत में अब यहाँ पर जो है निकलता हुआ नजर आया। अब छोड़िए ये asm वाला, तो अभी यहाँ पर ना asm से हमें कोई लेना देना नहीं है। अभी Q1 जो है वो कैसे आने वाले, तो आपके सामने मैंने आपको बताया था गाइडेंस रखी है ईयर की, ईयरली गाइडेंस रखी है, ना कि क्वार्टरली। तो अभी हम इसके बिहाफ पर हम ये देखेंगे कि हमारा ये क्वार्टरली results में रेवेन्यू कितना निकल के आ सकता है। लेकिन कल जो है वो बहुत ही बड़ा यहाँ पर जो है कुछ खेल हुआ, और यहाँ पर खेल नहीं कहेंगे, एक्चुअली ये क्वार्टरली रिजल्ट से पहले जो है एक भगदड़ है जो कि शेयर में मची है और यहाँ पर तीन करोड़ से ज़्यादा का वॉल्यूम नजर आया, ये बहुत बड़ी बात है। लेकिन उसी हिसाब से डिलीवरी भी यहाँ पर जो है, डिलीवरी क्वांटिटी जो है वो हमको बहुत हैवी देखने को मिली, लमसम डेढ़ करोड़ के आसपास की डिलीवरी क्वांटिटी थी। तो जब भी अगर आप देखेंगे ना इन्फोसिस का रिजल्ट है तो यहाँ पर क्वार्टरली उन्होंने डॉलर और आईएनआर का एक्सचेंज रेट बताया, पिछहत्तर रुपए पर डॉलर के हिसाब से, एक्सचेंज रेट के हिसाब से ये कैलकुलेट किया गया इन्फोसिस का पूरा रिजल्ट। और अगर इन्फोसिस ने ये पिछहत्तर रुपए पर डॉलर के हिसाब से अगर किया होगा तो यहाँ पर जो है कहीं ना कहीं ये बाकियों का भी हुआ होगा। लेकिन एक कहते हैं ना कि डॉलर आय में जंप आना, तो अलग अलग कंपनी का शायद मे भी अलग अलग कंपनी का रहता होगा। तो यहाँ पर जो है एक हमें एक अनुमान मिल सकता है कि पिछहत्तर रुपए के हिसाब से अगर इन्फोसिस ने जोड़ा है तो कहीं ना कहीं टीसीएस ने अब डॉलर रेवेन्यू कितना जंप हमको देखने को मिला, या ये सब हर कंपनी का अलग होता है। तो अनुमानित छिहत्तर के आसपास हम अपना अनुमान जो है बीसीजी का भी रख सकते हैं कि छिहत्तर डॉलर रुपए पर डॉलर के हिसाब से यहाँ पर जो है वो रेट शायद bcg का रिजल्ट उस हिसाब से कैलकुलेट होके आए। लेकिन जो हमने 80 डॉलर जाते हुए देखा ना, ये आपका Q2 में बेनिफिट देगा, ये Q2 में आपके यहाँ पर जरूर बेनिफिट निकल के आ सकता है। तो इसके ऊपर मैं बात कर चुका हूँ पहले, और ये गाइडेंस जो फाइनेंशियल गाइडेंस कंपनी ने दी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर ना आप ज़रा ये देखिए, ये रही वो गाइडेंस 2023 की, आपको पता ही होगा, अगर कुछ लोग भूल गए हैं तो देख लीजिए। तो अभी ना यहाँ पर आप अगर देखोगे तो यहाँ पर आपको देखेगा कि अनुमान है 6,917 से 7,377 करोड़ रुपए के रेवेन्यू का अनुमान है। जब आपका 2023 मार्च में जब रिजल्ट आएगा ना तो आपके रेवेन्यू जो है वो 5,000 करोड़ से बढ़कर इतना होने वाला है। तो कंपनी ने ये अनुमान लगाया कि ईयरली अनुमान दिया है अपना, लेकिन क्वार्टरली जो पहले आउटलुक था सेम टू सेम वैसा नहीं दिया है। लेकिन यहाँ पर जो इन्होंने तय किया है, जो बीच का रहने वाला है आपका रेवेन्यू, वो सात हज़ार एक सौ करोड़ रुपए के आसपास का रहने वाला है। प्रॉफिट का भी दिया है, लेकिन प्रॉफिट का वो मैंने कैलकुलेट नहीं किया, मैं सिर्फ रेवेन्यू कैलकुलेट करने वाला हूँ। सात हज़ार एक सौ सैंतालीस करोड़ का जो रेवेन्यू इन्होंने अनुमान लगा के रखा है कि ऐसा रेवेन्यू निकल के आया, तो अगर हम वो चार क्वार्टर में भाग, ये बांट दें सात हज़ार एक सौ सैंतालीस करोड़, जो कि आपका पर क्वार्टर का आपका निकलता है एक हज़ार सात सौ सैंतालीस करोड़ के आसपास का रेवेन्यू, ठीक है ना। तो अभी एक हज़ार सात सौ सैंतालीस करोड़ का रेवेन्यू यहाँ पर, यहाँ पर थोड़ा सा और प्लस करिए, एक हज़ार सात सौ सैंतालीस नहीं, एक हज़ार सात सौ छियासी करोड़ है, छियासी, एट्टी सिक्स करोड़ है, eighty six, one thousand seven hundred eighty six crore rupees का पर क्वार्टर रेवेन्यू हमने एक जो डिवाइड करके ना, अब हमको ये तो नहीं पता है कि पर क्वार्टर रेवेन्यू कितना आने वाला है, लेकिन हम एक आइडिया ले सकते हैं। हो सकता है मे बी ये तो हो गई, किसी क्वार्टर में तेरह सौ करोड़ की निकल के आएगी, किसी क्वार्टर में सत्रह सौ करोड़ की निकल के आएगी, तो किसी में इक्कीस सौ समथिंग करोड़ की निकल के आएगी रेवेन्यू। तो ऐसा रहने वाला है पर क्वार्टर। लेकिन हम अपना जो है एक, एक आइडिया अगर लेके चलें, अगर हम वो टोटल रेवेन्यू को हम चार भागों, चार क्वार्टर में अगर हम भाग दे देंगे तो पर क्वार्टर एक हज़ार सात सौ छियासी करोड़ का एक रेवेन्यू निकल के आता है। अभी अगर आप ये देखिए एक हज़ार सात सौ छियासी करोड़ का रेवेन्यू अगर इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो अभी आप दे, ये देखिए हम सारे के सारे जो मार्केट में जो रिजल्ट आ रहे हैं वो year on year quarter basis ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस कर रहे हैं। क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी देख रहे हैं, लेकिन ईयर ऑन ईयर क्वार्टर ना ज़्यादा देख रहे हैं। तो अभी अगर आप ये देखिए सत्रह सौ छियासी करोड़ की नेट सेल है, जो कि हमने जो अपने अनुमानित कैलकुलेट किया है डिवाइड करके, तो वो डिवाइड करना वो गलत है, ये तो गलत है, लेकिन हम एक अनुमान लेके चल रहे हैं। तो अगर ना इस क्वार्टर में अगर हम देखेंगे तो अभी आप पिछले साल के जून के क्वार्टर यानी दो हज़ार इक्कीस जून के क्वार्टर की जरा नेट सेल देखिएगा, छह सौ चौवन करोड़ की निकल के आई है। छह सौ चौवन करोड़ की नेट सेल थी, और अगर आपकी नेट सेल इस हिसाब से आ जाए तो आपका यहाँ पर डबल बोनंजा लग जाएगा। आपका छह सौ चौवन करोड़ की नेट सेल बढ़कर सत्रह सौ छियासी करोड़ की निकल के आ जाए तो यहाँ पर आप आउट परफॉर्मेंस ही कहेंगे। अच्छा चलिए मान लेते हैं अगर सत्रह सौ छियासी करोड़ जो हमने गलत समझा, अगर यहाँ पर पंद्रह सौ की करोड़, पंद्रह सौ करोड़ की नेट सेल भी अगर निकल के आती है तो भी अगर आप देखोगे तो पंद्रह सौ करोड़ से अगर आप देखोगे ना कंपेयर करके ईयर ऑन ईयर क्वार्टर का, तो भी छह सौ चौवन से बढ़कर पंद्रह सौ करोड़ की आ जाना, ये अपने आप में एक बढ़िया बात है। और अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी कंपेयर करोगे तो यहाँ पर जो है मार्च के क्वार्टर में कितनी नेट सेल थी, बारह सौ चालीस करोड़ की, जो कि अब बढ़कर अगर पंद्रह सौ आ जाए तो ये भी रिजल्ट ना आउट परफॉर्मेंस में ही आ जाएंगे। तो आपका ना यहाँ पर हो सकता है कि बेटर पोजीशन में यहाँ पर क्वार्टरली रिजल्ट आए, ये सिर्फ अनुमान है, ऐसा नहीं मैं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये आपका आ ही जाएगा, इसको ध्यान रखिएगा। लेकिन जो कंपनी की जो गाइडेंस है उस उस मुताबिक यहाँ पे जो है सात हज़ार एक सौ सैंतालीस करोड़ का जो हिसाब बनाना चाह रहे हैं ना कि मेरा जो अब एनुअल रिजल्ट निकल के आया तो इतनी नेट सेल आएगी, तो अगर हम उस हिसाब से देखें तो रिजल्ट जो है वो आउट परफॉर्मेंस ही करने चाहिए, तो ये हमारा अनुमान है। बाकी जब ये इन्होंने गाइडेंस दी, दी थी तो डॉलर का रेट काफ़ी कम था, उस वक्त बढ़ा हुआ नहीं था, डॉलर का रेट अभी बढ़ा है। तो देखते हैं कि कितना यहाँ पर जो है बेनिफिट मिलता है डॉलर में, जो जंप हमको देखना देखने को मिला है तो वो देखते हैं। तो अभी कैसे आने वाले हैं ये तो कुछ ही देर में पता चलने वाला है, लेकिन अगर हम अपने हिसाब से देखें तो अच्छा ही लग रहा है रिजल्ट, और जहाँ तक है अच्छा आना चाहिए। और अगर रिजल्ट अच्छा आता है तो यहाँ पर अर्निंग पर शेयर बढ़ता हुआ नजर आएगा और आपका पी रेशियो जो है वो घटता हुआ नजर आए, जो कि बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट आगे इस शेयर को देने वाला है, क्योंकि वैल्यूएशन और भी ज़्यादा डाउन आ जाएगी। लेकिन आपकी जो वैल्यूएशन है अभी उतने पर ही बता रहे हैं कि पी रेशियो आपका डाउन आ जाए तो यानी कि आपका शेयर और सस्ता माना जाएगा और आपका जो बुक वैल्यू पर शेयर है वो भी बढ़ता हुआ नजर आएगा। तो यार थोड़ी देर की बात है और हमारे सामने सारी चीज़ें होंगी। प्लस इसके साथ साथ एक कॉन्फ्रेंस और होगी और उस कॉन्फ्रेंस में सवाल जवाब होंगे इनके मैनेजमेंट से, और उसमें आपके सवाल जो है वो ये ज़रूर रखे जाएंगे कि शेयर में एक्चुअली चल क्या रहा है, ये आपका शेयर जो है वो इतना गिरा क्यों, और आपका जो आपका जो फॉरेंसिक ऑडिट के ऊपर है वो सवाल तो उठना ही है उसे उसे कॉन्फ्रेंस के अंदर। तो वो मैनेजमेंट को इतने सारे सवाल जो है ना उनके जवाब जो है वो हम लोग को मिलने वाले हैं। तो तैयार रहिए, सारे के सारे जो चीज़ें हैं ना वो क्लियर होने वाली हैं। तो अभी इंतजार करिए, कुछ ही देर बाद रिजल्ट आने वाला है और रिजल्ट इन्फोसिस से कम नहीं है, जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं इन्फोसिस से ज्यादा यहाँ पर बजिंग रहता है Brightcom group का रिजल्ट। तो कुछ ही देर की बात है। तो उम्मीद है आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको कोई प्रॉब्लम, कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ बताना चाहते हैं, कुछ कहना चाहते हैं तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और आप दीजिए मुझे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।